हरी नगर में मनिराम नाम के एक सेट जी रहा करते थे सेट जी के परिवार में उनकी पत्नी कमला और दो बेटे मोहन और सोहन थे सेट मनिराम की पत्नी कमला पूझा पाठ में बिल्कुल भी विश्वास नहीं रखती थी ना कभी मंदिर जाना ना भगवान का नाम लेना मानो पूरी नास्दिक यही आदत उसने अपने घर के सदस्यों की बना रखी थी वो अपने साथ साथ अपने दोनों बेटों और पती को भी पूझा पाठ नहीं करने देती थी यदि कोई भगवान का नाम ले तो वो उस पर गुस्सा हो जाती थी कमला तुम तो इस घर में पूझा पाठ करने के बिलकुल खिलाफ हो यदि हमारे बेटों की पतनिया पूझा पाठ वाली आ गई तो तुम क्या करोगी क्या करोंगी जैसा इस घर में आज तक होता आया है आगे भी वैसा ही होगा मेरी दोनों बहुएं भी मेरी ही तरह नास दिखोंगी और मेरा ही कहना माने की कुछ दिन बाद सेट मरीराम के बड़े बेटे की शादी वीरपुर गाउं में रहने वाली सत्यवती से हो जाती है सत्यवती भगवान शिव की परमभक थी वो बचपन से ही भगवान शिव के सोमवार रत रगती थी और नित्यप्रती भगवान शिव की आरादना और पूजा भी करती थी शादी के बाद भी सत्यवती ने इस लियम को बनाई रखा और अगली सुबह वो उठ कर घर में मंदिर ढूडने लगी उसने अपनी सास कमला से पूछा मा जी घर में मुझे मंदिर दिखाई नहीं दिया आप पूजा पाट कहां करते हो घर में पूजा घर किस अस्थान पर है हमारे घर में कोई पूजा पाट नहीं होता और खबरदार अगर तुमने भी पूजा पाट की मैं पूजा पाट करने के सक्त खिलाब हूँ इस घर में सब मेरा कहा मानते है इसलिए कोई भी पूजा पाट नहीं करता पर मा जी मैं तो नित्यप्रदी भगवान शंकर की पूजा करती हूँ और सोमवार की व्रत रखने के साथ साथ शिव मंदिर भी जाती हूँ अरे ये पूजा पाट में कुछ नहीं रखा ये सब ढोंग है तुम जितनी जल्दी समझ जाओ उतना तुम्हारे लिए अच्छा रहेगा अब जाओ कोई पूजा पाट करने की जरुरत नहीं है जाकर रसोई में काम करो अपनी सास की बाते सुन कर सत्यवती उदास हो जाती है ये शिव शंकर अब मैं आपके मंदिर कैसे आऊँगी आपकी पूजा कैसे करूँगी सासुमा तो आप पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं करती है कमला अगर बहु का मन है तो उसे जाने दो तुम क्यों उसे रोकती हो जाओ बहु, मंदिर हो आओ सत्यवती मंदिर जाती है और भगवान शिव की पूजा करती है कुछ दिन तक तो सब ठीक रहा पर एक दिन जब सत्यवती मंदिर से आई सत्यवती, तुम्हें एक बार मैं समझ में नहीं आता मैंने तो माजी को कुछ भी नहीं कहा मोहन बेटा रहने थे ये आजकल की बहुमे सास की इज़त नहीं करती ये सामने खड़ी है पूछ इससे मना किया था कि ये मंदिर नहीं जाएगी पर ये अपनी मनमानी करती आ रही है अब तू देख इसका क्या करना है वो बिचारी कुछ नहीं कर पा रहे थी अगले दिन सत्यवती पूजा की थाली तैयार करके शिव मंदिर जाने के लिए अपनी सास कमला से आगर करती है उस समय घर पर कोई भी नहीं था ये क्या हाथ में उठाय चली आ रही है घर में कोई काम काज नहीं है क्या माजी आज मेरा महाशिवरात्री का वरत है कृपया मुझे भगवान शंकर की मंदिर जाने तो मैं शिवलिंग पर बेल पत्र और जल चड़ाना चाहती हूँ तू ऐसे नहीं मानेगी इस समय तो मोहन भी घर पर नहीं है वरना वो तुझे रोक लेता कहीं ऐसा ना हो तू मुझे से नजरे बचाकर चुप चाप मंदिर भाग जाए चल मैं तुझे कमरे में ही बंद कर देती हूँ माजी माजी ऐसा मत कीजे मुझे मंदिर जाने दीजे माजी सत्यवती रोती चिलाती रहती है पर कमला को उसके रोने का कोई असर नहीं होता वो सत्यवती को कमरे में बंद करके बाहर आ जाती है बाहर आंगन में फरश पर पानी बिक्रा हुआ था अचानक कमला पानी के उपर फिसल जाती है और उसकी सिर में अचानक चोट लगने से उसकी सांसे थम जाती है तभी सीट मनी राम और उनके दोनु बेटे भी वहां आ जाते है जल्दी से बहु के कमरे का दर्वाजा खुलो मातम चाया हुआ है प्रभू प्रभू ऐसा ना करो मेरी सासुमा को जिन्दा कर दो आप तो काल को टालने वाले महा काल हो शिवशंकर इस काल को टाल दो वरना मैं यहीं आपकी चौकट पर सिर्फ पटक पटक कर अपने प्रांट त्याग दूगी मैं भी अपनी जान दे दूगी भोले बंडारी हे शंभू मेरी सासुमा को फिर से जीवन दान दे दो हे शिवशंकर मेरी सासुमा को फिर से जीवन दान दे दो सत्यवशंकर मेरी सासुमा को फिर से जीवन दान दे दो कमला, तुम, तुम जिन्दा हो गई ए भगवान, ये जरूर सत्यवती बहु की पूझा का फल है कमला, हमारी बहु दोड़ती हुई शिव मंदिर गई है मुझे शिव शंकर की मंदिर ले चलो, मैं भी उनकी दर्शन करूँगी मेरी बहु के पास मुझे ले चलो सब लोग शिव मंदिर पहुचते हैं सत्यवती शिवलिंग के पास बैठी रो रही थी उसकी आँखे बनती कमला की आवाज सुनकर सत्यवती आँखे कोलती है सत्यवती बहु, सत्यवती बहु माजी, माजी आप ठीक हो गई सारी दुनिया को संभालने वाले भोले भंडारी ने आज मेरी रक्षा की है मैं भी अब इनकी पूचा करूँगी बहु अब मेरे घर में भी भगवान की पूचा होगी सत्संग किर्टन होगा खुश्यों से त्योहार मनाय जाएंगे जय भूला भंडारी आपकी जय हो सब भगवान शंकर को नमन करते है सत्यवती की इश्वर भक्ती का विश्वास जीत जाता है और भगवान शिव की कृपा से सत्यवती के जीवन में खुश्या आ जाती है सावित्री को भारतिय संस्कृती में आदर्श नारी और पतिवरता के लिए एतिहासिक चरित्र माना जाता है पती के प्राणों की रक्षा के लिए वियमराज के पीछे पढ़ गए और अपने पती को जीवन दान देने के लिए विवश कर दिया सावित्री और सत्यवान की कथा सबसे पहले महाभारत के वन पर्वों में मिलती है जब एक बार धर्मराज युधिष्ठिर ने मारकंडेय रिशी से कहा ए रिशी श्रेश्ट मुझे अपने कष्टों की चिंता नहीं है किन्तु दुवपदी के कष्ट को देखकर अक्ट्यंत दुख होता है जितना कष्ट ये उठा रही है क्या और किसी अन्यपती वरता नारी ने कभी उठाया है ए धर्म राज, तुम्हारे इस प्रश्ट के उत्तर में मैं तुम्हें पती व्रता सावित्री की कथा सुनाता हूँ मदर देश के राजा अश्वपती की कोई संतान नहीं थी संतान ना होने से राजा अश्वपती चिंतित रहने लगे तब वो अपनी पत्नी के साथ रिशी मुनियों के पास इसका उपाय पूछने गए हे मुनिवर, विभा के कई वर्षों पश्चाद भी हमें संतान का सुक प्राप्त नहीं हुआ है कोई तो उपाय होगा रिशीवर हे राजन, इसके लिए आपको देवी सावित्री यानि की मा सरस्वती का ध्यान करना होगा और तब करना होगा मैं देवी सावित्री का आवाहन करते हुए तब अवश्य करूँगा मुझे आशिरवाद दी जिये रिशीवर, कि मैं इस परीक्षा में सफल रहूँ अवश्य राजन, मेरा आशिरवाद तुम्हारे साथ है और फिर राजा आश्वपती ने कई वर्षों तक माता सावित्री की पुझा की और एक दिन राजा आश्वपती के द्वारा किये गए कठोर तब से प्रसन्न होकर माता सावित्री प्रकट हुई हे राजन, मैं तुम्हारे कठोर तब से प्रसन्न हूँ मैं तुम्हे बर्तान देती हूँ कि तुम्हारे घर एक तेजस्वी और सर्व गुणों से संपन्न कर्ण्या का जन्म होगा आपके दर्शनों से मैं धन्ने हो गया माता, आपकी जयह हु माता सावित्री के दिये आशिर्वात से राजा अश्वपती के घर एक सुन्दर कन्या ने जन्म लिया माता सावित्री की क्रिपा से जन्म लेने की वजह से कन्या का नाम सावित्री रखा गया राजकुमारी सावित्री जन्म से ही तेजस्वी और सभी गुणों में संपन्न थी। सावित्री जब बड़ी हुई तो राजा अश्वपती को सावित्रे के विभा की चिंता होने लगी। प्रणाम पिताश्री, प्रणाम माताश्री, पिताश्री महराच आपने मुझे याद किया। जब वो अपना परेटन कर वापस अपने घर लोटी तो उस समय सावित्री के पिता देवर्शी नारत के साथ वारतलाब कर रहे थे। प्रणाम पिताश्री, प्रणाम देवर्शी नारत। पिताश्री महराच आपकी आग्यानुसार में पती का चुनाव करने के लिए अनेक देशों का परेटन कर वापस लोटी हूँ। शालव देश में धुमत सेन नाम से विख्यात एक बड़े ही धर्मात्मा राजा और उनकी पत्नी जिनकी आँखों की रोश्नी चली गए। जब वे अंधे हुए उस समय उनके पुत्र की बाल्या वस्था थी। धुमत सेनके अंधत्व तथा उनके पुत्र के बालिपन का लाब उठाकर पड़ूसी राजा ने उनका राज्य छीन लिया। तबसे वे अपनी पत्नी एवं पुत्र सत्यवान के साथ वन में चले आए और कठोर जीवन यापन करने लगे। उनके पुत्र सत्यवान अभ्युवा हो गए हैं। वे सर्वता मेरे योग्य हैं। इसलिए उन ही को मैंने पती रूप में चुना है। किन्तु वो अलपायू है और उसकी आयू केवल एक वर्ष ही शेश रह गई है। उसके बाद वो मृत्ति को प्राप्त हो जाएगा। क्या सत्यवान अलपायू है। पुत्री सावित्री मैं तुम्हें फिर इस विवा के लिए कैसे हां कह दू। निवर्षी नारजी के बचनों को सत्यमान कर किसी दूसरे उत्तम गुणों वाले पुरुष को अपने पती के रूप में चुन लो। हे तात, भारती अनारी अपने जीवन काल में केवल एक ही बार पती का वरण करती है। और मैं सत्यवान को पती रूप में स्विकार कर चुकी हूँ। अब जाहे जो भी हो, मैं सत्यवान से ही विवाह करूँगी। मैं किसी दूसरे व्यक्ति को अपने पती के रूप में राजन सावित्री को विवहा की अनुमती दे दिजिए। राजन सावित्री को विवहा की अनुमती दे दिजिए। राजन सावित्री वन का मार्ग अत्यन्त दुर्गम है और वहां जाने में तुम्हें बहुत कश्ठ होगा। बस आज के लिए चलने दीजे स्वामी। पुत्र सत्यवान यदि सावित्री का तुम्हारे साथ जाने का मन है तो उसे अपने साथ ले जाओ। तुम दोनों अपना ध्यान रखना। और हम जानते हैं कि सावित्री भी बहुत निडर है। अपना खयाल रख सकती है। साथ ससुर से आज्या लेकर सावित्री भी सत्यवान के साथ वद्ने कैई। सत्यवान लकडियां काटने विर्क्ष पर चढ़ा परंतु। क्या हुआ स्वामी आप विर्क्ष से नीचे क्यों उतर आए। पता नहीं सावित्री अचानक से चक्कर आने लगे और लकडिया काटी ही नहीं जा रही थी। इच्छा हो रही है कुछ देर लेट जाओ। स्वामी आप मेरी गोद में से रखकर लेट जाएए। मैं कुछ देर हवा कर देती हूँ। आर्तस्वर में पूछा। क्यूंकि तेरे पती के आयू पूर्ण हो चुकी है और वो आप तुझे वापस नहीं मिल सकता। अच्छा हो कि तु लोट कर अपने पती के मृत शरीर की अंतेश्टी की विवस्था कर अब इस थान से आगे तू नहीं जा सकती। हे प्रभू भारतिय नारी होने के नाते पती का अनुगमन ही तो मेरा धर्म है और मैं इस अस्थान से आगे तो क्या आपके पीछे आपके लोग तक भी जा सकते हूँ। क्योंकि मेरे पती वरत धर्म के बल से मेरी गती कहीं भी रुकने वाली नहीं है। सावित्री मैं तेरे पती वरत धर्म से अत्यंत प्रसन हूँ। इसलिए तू सत्यवान के जीवन को छोड़ कर मुझसे कोई भी तीन बर्दान मांग ले। प्रभु मेरे साव ससूर नेत्रहीन है। आप क्रिपा करके उनके नेत्रों की जीवती पुना प्रदान कर दे। ऐसा ही होगा लेकिन अब तू वापस लोड़ जा। भगवन जहां मेरे प्राणनात होंगे वही मेरा निश्चल आश्रम होगा। इसके सिवा मेरी एक बात और सुनिये। मुझे आज आप जैसे देवता के दर्शन हुए हैं और देव दर्शन तथा संत समागम कभी निश्फल नहीं जाते। देवी तुने जो कहा है वो मुझे अत्यन तप्रिय लगा है अतहा तु फिर सत्यवान के जीवन को छोड़ कर दूसरा बर मांग ले। हे देव मेरे ससुर का खोया राजियोंने वापस मिल जाए। तथास तू अब तू लोड़ जा। हे यमदेव मैं अपने पती को छोड़ कर एक शन भी जीवित नहीं रह सकूँगी। आप तो संतर रिदय हैं और संतों से सब प्रेम करते हैं। कल्याडी तेरे वचनों को सुनकर मैं तुझे सत्यवान के जीवन को छोड़ कर एक और अंतिम वर दिना चाहता हूँ। किन्तु इस वर के पश्चाद तुझे वापस जाना होगा। प्रभू, यदि आप मुझसे इतने ही प्रसन्न हैं, तो मेरे ससुर धुमत से इनके कुल की वृध्धी करने के लिए मुझे सौ पुत्र प्रदान करने की कृपा करें। ठेक है, ये वर भी मैंने तुझे दिया, अब तु यहाँ से चली जा। जीवित होकर वो अपने माता-पिता के पास गए तो देखा, कि वो देख सकते हैं। उनका खोया हुआ राज्य भी वापस मिल गया है। और इसके बाद सावित्री पुत्रों की मा भी बनी। इस प्रकार सावित्री ने अपने पती वरता वरत के प्रभाव से न केवल अपने पती को पुनह जीवित करवाया। बल्कि सास ससुर को नेत्र जोती प्रदान करते हुए, उनके ससुर को खोया राज्य फिर से दिलवाया। सचमुच धन्य है देवी सावित्री। आज उनके कथा सुनकर मेरा जीवन किरतार्थ हो गया।